दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं गूथे हुए आटे का बहुत ही क्रिस्पी झटपट बनने वाला आसान नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप एक बार में ढेर सारा बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसमें आपको समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी तीनों का स्वाद मिलेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम फिलिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने दो मीडियम साइज के उबले हुए आलू ली है। इनको हम कद्दूकस कर ले रहे हैं। आलूओं को आप चाहें तो हाथों से मैश करके भी ले सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा इनमें आलूओं के बड़े टुकड़े ना रहें। और देखिए दोनों आलूओं को मैंने कस ली है। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच अजवाइन, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इन सभी मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर मैंने बहुत ही सिंपल मसालों का इस्तेमाल किया है। कम मसालों में भी ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आधा चम्मच हम इसमें नमक डाल दे रहे हैं और इसे मिला ले रहे हैं। मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है। आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया है। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। अब मैंने यहाँ पर गूथा हुआ आटा लिया है। सुबह रोटियाँ बनाने के बाद दो तीन लोइयों का आटा बच गया था तो मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था। इसी से हम ये नाश्ता बनाएंगे। आप चाहें तो एक कप आटे को गूँथ कर भी ले सकते हैं। गूथे हुए आटे के ऊपर थोड़ी पपड़ी जम जाती है तो इसे हाथ से एक बार अच्छे से मसल लेंगे और इसे चिकना करके एक बड़ी लोई बना लेंगे। इस लोई को सूखे आटे में लपेटेंगे और इसे सरफेस पे रखकर इसकी एक बड़ी रोटी बेल लेंगे। चिपक रहा हो तो बेलने के बाद एक बार और सूखा आटा लपेट लीजिएगा और इसे बेल लीजिएगा और इस तरह से इसकी एक बड़ी रोटी बेलकर तैयार कर लीजिएगा और इसे इस तरह से पतला रखिएगा। अब एक गिलास या छोटी कटोरी ले लीजिए, इससे इनकी इस तरह से पूड़ियाँ काट लीजिए। आप चाहें तो आटे की छोटी-छोटी लोई बनाकर पूड़ी बेलकर भी ले सकते हैं, पर इस तरह से नाश्ता जल्दी बन जाता है। किनारे के आटे को हटा देंगे और इनकी हम फिर से छोटी-छोटी पूड़ियाँ बेलकर ले लेंगे। अब आलू का मसाला लेंगे, इसमें से एक चम्मच मसाला पूड़ी के ऊपर रखेंगे और इसे चम्मच या फोर्क से बराबर से फैला लेंगे।
इस तरह से सभी पूड़ियों के ऊपर ये आलू का मसाला अच्छे से लगा लेंगे और इसे बराबर से फैला लेंगे। अब पूड़ी को एक तरफ से उठाएंगे और इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ऊपर से हल्का सा दबा दीजिएगा जिससे कि ये बराबर हो जाए। अब नाश्ते को और भी चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ग्रीन चटनी ली है। इसे थोड़ा सा इसके ऊपर रखेंगे और इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। और देखिए इस तरह से इसमें समोसे का शेप आ गया है। आप चाहें तो इसे बिना चटनी के भी बना सकते हैं या हरी चटनी की जगह शेजवान चटनी या टोमेटो केचप भी लगा सकते हैं, जो सॉसेज आपको पसंद हो। मैं इसके ऊपर टोमेटो केचप लगा रही हूँ। बच्चों को ये बहुत पसंद आता है और ये बहुत ज़्यादा तीखा भी नहीं होगा। इस तरह से ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इस तरह से हम सारे समोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। और देखिए मैंने रेड और ग्रीन दोनों तरह की चटनी लगाकर तैयार कर ली है। अब एक बाउल में चार चम्मच मैदा लेंगे, इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। इस घोल को हमें ना तो ज़्यादा पतला रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। इस तरह से घोल बनाकर तैयार कर लेना है। अब हम इसमें एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इनको अच्छे से मिला लेंगे। इससे नाश्ता देखने में भी ऊपर से अच्छा लगता है। अब एक समोसे का पीस लेंगे, इसे घोल में डिप करेंगे और इसे फोर्क या चम्मच से निकालकर इसे तेल में डालते जाएंगे। तो इसके लिए कढ़ाई में मैंने तेल गरम होने के लिए रख दी थी। तेल मीडियम गरम हो गया है तो इसमें हम एक एक करके ये पीसेस डाल देंगे और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट सेकने के बाद जब ये एक तरफ से थोड़े क्रिस्पी हो जाएं तो इनको हम दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं आलू और चटनी बिल्कुल भी बाहर नहीं निकले हैं। मैदे के घोल से ये अच्छे से पैक हो जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो देखिए इनको उलटते पलटते हुए मैंने पाँच से छः मिनट तक सेक ली है। इनका कलर गोल्डन हो गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और देखिए ये देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं। समोसा कचौड़ी से भी टेस्टी लगते हैं। कम मेहनत कम सामान में झटपट व आसानी से बन जाते हैं। बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट होते हैं और इनका शेप समोसे जैसा आता है। आप इन्हें बिना किसी चटनी के भी खा सकते हैं। ये बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो दोस्तों आप इसे कब बना रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।